हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी लोग का हमारे एक और नए और इंट्रेस्टिंग वीडियो के अंदर तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं कि हम अपने फोटो में से किसी भी तरह के पिंपल या फिर दाख धब्बे को किस प्रकार से रिमीव करें तो दोस्तों वीडियो के लास्टिक बिने रहें वीडियो को जराब इसक्रिप ना करें तो दोस्तो अगर आप वीडियो के लास तक वाज करते हैं तो दोस्तो 100% की गारेंटी मैं देता हूँ कि आपको भी अपने फोटो के अंदर से दाग दबे या फिर पिंपल को रिमूब करना सेख जाएंगे तो दोस्तो चलिए बिना टाइम को आएं वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो दोस्तो हम अपने फोटो साप प्रोग्राम के अंदर आ चुके हैं अब आपको उस फाइल को ओपन कर लेना है जिस फाइल में से आपको पिंपल या फिर दाग दबे को रिमूब करना है तो दोस्तो फोटो को ओपन करने के लिए यहाँ पे आपको फाइल में आना है फाइल में आने के बाद आपको ओपन पर किलिक करना है उसके बाद दोस्तो आपको आपका फोटो को स्लेट करना है उसके बाद यहाँ से ओपन पर किलिक करेंगे तो आपका फोटो आपके थोड़ा सा जूम कर लेना जिससे आपको फोटो में काम करने में ध्युलцо ह सा आसानी हो तो दोस्तो दोस्तो फिलती Past फोटो आपके सामने जूम होने लगेगा उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आना है आपको मैं जूम करके दिखा देता हूँ यहाँ पर आना है आपको इस वाले आप्शन पर किलिक करके राइट किलिक करेंगे उसके बाद यहाँ से पेस्टूल को सिलेट कर लेना है पेस्टूल को सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपका जहाँ पर भी दाग धबा या फिर पिमपल हो जैसे कि यहाँ पर एक पिमपल है मैं इसको आपको दिखा देता हूँ पहले तो आप इसके alt प्रेस करेंगे उसके बाद दोस्तो लेक्ट को क्लिक करते हुए आप में से circle में करके छोड़ देना है उसके बाद दोस्तो इस circle के उपर आपको click करके आपको उसके बगल में कहीं पी भी जहां से आपको जहां काई skin आपको वहां पे लाना है उसको आपे छोड़ देना है तो दोस्तो ये देखिए आपके सामने ही pimple गयव हो चुका है तो दोस्तो ये process आपको हर pimple के साथ में करना है तो दोस्तो इससे होता क्या है जब हम यहां पे इसको select करके छोड़ते हैं तो दोस्तो वहां का skin वो ले जाके वहां पे cover कर देता है तो दोस्तो इसी तरह से हम सभी pimple के साथ में करेंगे पहले तो alt प्रेस करेंगे उसके बाद इसको circle में करके इसको यहां पे छोड़ देंगे उसके बाद इस पर click करके उसके बगल की skin को छोड़ देंगे तो दोस्तो इसी तरह से हम सभी pimple को alt के साथ select कर लेंगे जैसे कि मैं आपको करके दिखा रहा हूं ऐसे एकी साथ कई सारे pimple को alt के साथ select करके इसको उस वाले skin पर ले जाना है जहां का skin clear और white है तो दोस्तो मैं यहाँ पर ऐसे इसे करके ड्रै करके click कर दूँगा यह हमारा हट जाएगा ऐसे ही दोस्तो हमको सभी pimple या फिर जहां पर भी दाग धबबा रहा है वहाँ पर करके इसको छोड़ देना है तो दोस्तो यह देखिए बहुत यह आसानी से हमारा work कर रहा है तो दोस्तो इसी तरह से हम सभी प्रकार के pimple या फिर दाग दब्बे को आटा सकते हैं यह देखिए आपके सामने ही यह मैंने बता दिया प्रकार यह देखिए दोस्तो यह हमारा दाग धब्बा हट चुका है यह हमारा जो pimple था यह बहुत ही आसानी से हट चुका है तो दोस्तो वीडियो आपको ज़रा सभी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हां दोस्तो वेल के साथ तब तक के लिए जाएं जाएं जाए भारत